ओम शांति। आज है 13 अक्टूबर 2021 के ईश्वरीय महावाक्य। पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पॉइंट्स। बाबा ने कहा, अभी तुम हमारे बच्चे बने हो, जैसे हम प्योर हैं वैसे तुम भी प्योर बनो, तो तुम सतयुग में सुखमय प्रेममय राज्य करेंगे। तुम बाप के इटर्नल बच्चे हो, जो सब कुछ संन्यास कर आते हैं उन पर लव जास्ती जाता है। यह इटर्नल लव सबसे तीखा है। बाबा कहते, you are my beloved sons, हमारा आनंद, प्रेम, सुख सब कुछ तुम्हारा है, क्योंकि तुमने वह दुनिया छोड़कर हमारी गोद ली है। अभी तुम ब्लड कनेक्शन तोड़ इस निराकार व साकार की गोद में आए हो तो वारिस बन गए। ब्लड कनेक्शन में है दुख। सृष्टि पर जब स्वर्ग होता है तो सभी का आत्मिक लव रहता है। यह है अविनाशी ज्ञान धन, इसका कभी विनाश नहीं होता। कोई थोड़ा भी सुन ले तो प्रजा में आ जाए। जो अच्छी रीति पढ़ेगा वह नवाब बनेगा, जो आते जाते रहते हैं वह फिर प्रजा में आएंगे। आगे कहा, जो होलीनेस नहीं बनेंगे, विकारों में जाते रहेंगे, वह पद भ्रष्ट हो जाएंगे। जो होली बनेंगे वह विजयमाला में आएंगे, और जो कर्मेंद्रियों को नहीं जीतेंगे वह चंद्रवंशी घराने की माला में जाएंगे। और लास्ट में बाबा ने कहा, तुम बहुत प्यारे बच्चे हो, तुमको बाप कभी खफा नहीं कर सकते। भले तुम देवी देवता बन रहे हो, लेकिन यहाँ उस पद का अहंकार नहीं रखना। सदा ओबीडिएंट सर्वेंट बन सर्विस में हाजिर रहना। जैसे बाप भी ओबीडिएंट सर्वेंट बन अपने बिलव्ड सन्स और प्रजा की सर्विस करते हैं। और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से। मुरली का सार, मीठे बच्चे, ब्लड कनेक्शन में ही दुख है, तुम्हें उसका त्याग कर आपस में आत्मिक लव रखना है। यही सुख और आनंद का आधार है। प्रश्न, विजयमाला में आने के लिए विशेष कौन सा पुरुषार्थ चाहिए? उत्तर, विजयमाला में आना है तो विशेष होली पवित्र बनने का पुरुषार्थ करो। जब पक्के सन्यासी अर्थात निर्विकारी बनेंगे तब विजयमाला का दाना बनेंगे। कोई भी कर्म बंधन का हिसाब किताब है तो वारिस नहीं बन सकते, प्रजा में चले जाएंगे। गीत, महफिल में जल उठी शमा परवानों के लिए। ओम शांति।
देखो, हम महिमा ही करते हैं अपने बाप की। अहम आत्मा जरूर अपने फादर का शो करेंगे ना, सन शोज फादर। तो अहम आत्मा, तुम भी कहेंगे हम आत्माएं, हम सबका फादर एक परमात्मा है जो सबका पिता है। यह तो सब मानेंगे। ऐसे नहीं कहेंगे कि हम आत्माओं का फादर कोई अलग-अलग है, फादर सबका एक है। अब हम उनके बच्चे होने कारण उनके ऑक्यूपेशन को जानते हैं। हम ऐसे नहीं कह सकते कि परमात्मा सर्वव्यापी है, फिर तो सब में परमात्मा हो जाए। फादर को याद कर बच्चे खुश होते हैं, क्योंकि जो कुछ फादर के पास होता है उनका वर्षा बच्चे को मिलता है। अब हम हैं परमात्मा के वारिस, उनके पास क्या है? वह आनंद का सागर है, ज्ञान का सागर है, प्रेम का सागर है। हमको मालूम है, तब हम उनकी महिमा करते हैं। दूसरे यह नहीं कहेंगे, करके कोई कहते भी हैं, लेकिन वह कैसे हैं यह तो पता ही नहीं। बाकी तो सब कह देते परमात्मा सर्वव्यापी है, लेकिन हम उनके बच्चे हैं तो अपने निराकार इमार्टल बाप की महिमा वर्णन करते हैं कि वह आनंद का सागर, ज्ञान का सागर, प्रेम का भंडार है। लेकिन कोई प्रश्न उठाएगा कि आप कहते हो कि वहाँ इनकॉर्पोरियल वर्ल्ड में दुख सुख से न्यारी अवस्था रहती है, वहाँ सुख अथवा आनंद अथवा प्रेम कहाँ से आया? अब यह समझने की बातें हैं। यह जो आनंद, सुख अथवा प्रेम कहते हैं, यह तो हुई सुख की अवस्था, लेकिन वहाँ शांति देश में आनंद, प्रेम अथवा ज्ञान कहाँ से आया? वह सुख का सागर जब इस साकार सृष्टि में आते हैं तब आकर सुख देते हैं। वहाँ तो दुख सुख से न्यारी अवस्था में रहते हैं, क्योंकि तुमको समझाया है, एक है दुख सुख से न्यारी अवस्था जिसको इनकॉर्पोरियल वर्ल्ड कहते हैं, दूसरी फिर है सुख की दुनिया जहाँ सदा सुख आनंद रहता है जिसको स्वर्ग कहते हैं, और यह है दुख की दुनिया जिसको नर्क अथवा आयरन एज्ड वर्ल्ड कहते हैं। अब इस आयरन एज्ड वर्ल्ड को परमपिता परमात्मा जो सुख का सागर है वह आकर इसे बदलाकर आनंद, सुख का, प्रेम का भंडार बनाते हैं, जहाँ सुख ही सुख है, प्रेम ही प्रेम है। वहाँ जानवरों में भी बहुत प्रेम रहता है।
शेर गाय भी इकट्ठे जल पीते हैं, इतना उन्हों में प्रेम रहता है। तो परमात्मा आकर जो अपनी राजधानी स्थापन करते हैं उसमें सुख और आनंद है। बाकी इनकॉर्पोरियल दुनिया में तो सुख आनंद की बात ही नहीं, प्रेम की बात ही नहीं है। वह तो है इनकॉर्पोरियल आत्माओं का निवास स्थान। वह है सबकी रिटायर लाइफ अथवा निर्वाण अवस्था, जहाँ दुख सुख की कोई फीलिंग नहीं रहती। वह दुख सुख का पार्ट तो इस कॉर्पोरियल वर्ल्ड में चलता है। इस ही सृष्टि पर जब स्वर्ग है तो इटर्नल आत्मिक लव रहता है, क्योंकि दुख है ब्लड कनेक्शन में। सन्यासियों में भी ब्लड कनेक्शन नहीं रहता, इसलिए उनमें भी दुख की कोई बात नहीं रहती। वह तो कहते हैं मैं सत्य चित्त आनंद स्वरूप हूँ, क्योंकि ब्लड कनेक्शन को त्याग देते हैं। वैसे यहाँ भी तुम्हारा कोई ब्लड कनेक्शन नहीं है, यहाँ हम सबका आत्मिक लव है जो परमात्मा सिखलाते हैं। बाप कहते हैं you are my beloved sons, हमारा आनंद प्रेम सुख तुम्हारा है, क्योंकि तुमने वह दुनिया छोड़कर हमारी आकर गोद ली है। यह भी तुम प्रैक्टिकल लाइफ में आकर गोद में बैठे हो, ऐसे नहीं जैसे वह गुरु की गोद में ले चले जाते हैं घर में, उनको बिलव्ड सन्स नहीं कहेंगे, उनकी भी वह जैसे प्रजा है। बाकी जो संन्यास कर उनकी गोद लेते हैं वही बिलव्ड सन बनते हैं, क्योंकि वही गुरु के पीछे गद्दी पर बैठते हैं। बच्चे और प्रजा में रात दिन का फर्क रहता है। वह वारिस बन वर्षा लेते हैं, जैसे तुमने उनसे ब्लड कनेक्शन तोड़ इस निराकार व साकार की गोद ली है तो वारिस बन गए। इसमें भी फिर जितना ज्ञान लेंगे वह है ब्लिस। एजुकेशन को ब्लिस कहा जाता है। जो जितना वह उठाएंगे उतना उस राजधानी में प्रजा में सुख लेंगे। यह गॉडली एजुकेशन ब्लिस है ना, जिससे सुप्रीम पीस एंड हैप्पीनेस मिलती है। यह अटल अखंड सुख शांतिमय स्वराज्य है गॉड की प्रॉपर्टी जो बच्चों को मिलती है। फिर जितना जितना जो ज्ञान उठाएंगे उतना बाप का वर्षा मिल जाएगा। जैसे तुम्हारे पास इतने जिज्ञासु आते हैं, वह है तुम्हारी बिलव्ड प्रजा, बच्चे नहीं, क्योंकि आते जाते रहते हैं। बच्चे भी हो सकते हैं क्योंकि प्रजा से कोई वारिस भी तो बन जाते हैं।
जब ज्ञान लेते लेते देखते हैं यहाँ तो अथाह सुख और शांति है, उस दुनिया में तो दुख है, तो आकर गोद ले लेते हैं। फौरन तो कोई बच्चा नहीं बन जाता। तुम भी पहले आते जाते थे, फिर सुनते सुनते बैठ गए तो वारिस बन गए। सन्यासियों के पास भी ऐसे होता है, सुनते सुनते जब समझते हैं सन्यास में तो शांति सुख है, तो सन्यास कर लेते हैं। यहाँ भी जब टेस्ट आ जाती है तो बिलौड सन बन जाते हैं, तो जन्म जन्मांतर के लिए वर्षा मिल जाता है। वह फिर दैवी सिजरे में आते रहते हैं। प्रजा तो साथ नहीं रहती, वह कहाँ कहाँ कर्म बंधन में चले जाते। जैसे गीत में कहते हैं, महफिल में जल उठी शमा परवानों के लिए, तो परवाने भी शमा पर डांस करते करते मर जाते हैं, कोई चक्कर लगाए चले जाते हैं। यह तन भी एक शमा है जिसमें ऑल माइटी बाबा का प्रवेश है। तुम परवाने बन आए हो, आते जाते आखिर जब राज समझ लिया तो बैठ गए। आते तो हजारों लाखों हैं, तुम्हारे द्वारा भी सुनते रहते हैं। वह तो जितना सुनेंगे उतना पीस और ब्लिस का वरदान लेते जाएंगे, क्योंकि यह इमॉर्टल फादर की शिक्षा विनाश नहीं होती। इसको कहते हैं अविनाशी ज्ञान धन, उसका विनाश नहीं होता। तो जो थोड़ा बहुत भी सुनते हैं वह प्रजा में आएंगे जरूर। वहाँ तो प्रजा भी बहुत बहुत सुखी है, इटर्नल ब्लिस है, क्योंकि वहाँ सब सोल कॉन्शियस रहते हैं। यहाँ बॉडी कॉन्शियस हो गए हैं, इसलिए दुखी हैं। वहाँ तो है ही स्वर्ग, वहाँ दुख का नाम निशान नहीं। जानवर ही कितना सुख शांति में रहते हैं, तो प्रजा में कितना प्रेम और सुख होगा। यह तो जरूर है, सब तो वारिस नहीं बन सकते। यहाँ तो 108 पक्के सन्यासी विजयमाला के दाने बनने वाले हैं। वह भी अभी बने नहीं हैं, बन रहे हैं। साथ साथ प्रजा भी बन रही है। वह भी बाहर रहकर सुनते रहते हैं, घर बैठे योग लगा रहे हैं। योग लगाते लगाते कोई फिर अंदर आ जाते तो प्रजा से वारिस बन जाते। वह जब तक कर्म बंधन का हिसाब है कुछ, तब तक बाहर रह योग लगाते, निर्विकारी रहते हैं। तो घर में रह जो निर्विकारी रहते तो घर में झगड़ा जरूर होगा, क्योंकि कामेशु क्रोधेशु है। काम महाशत्रु पर जब तुम जीत पाते हो, विष देना बंद करते हो, तो झगड़ा होता है। बाप कहते हैं बच्चे, मौत सामने खड़ा है, सारी दुनिया विनाश होनी है।
जैसे बूढ़ों को कहते हैं मौत सामने है, परमात्मा को याद करो। बाप भी कहते बच्चे निर्विकारी बन जाओ, परमात्मा को याद करो। जैसे तीर्थ पर जाते हैं तो काम क्रोध सब बंद कर देते हैं। रास्ते में काम चेष्टा थोड़े ही करेंगे, वह तो सारा रास्ता अमरनाथ की जय जय करते जाते, लेकिन लौट आते तो फिर वही विकारों में गोता खाते रहते। तुमको तो लौटना नहीं है, काम क्रोध में आना नहीं है। विकारों में जाएंगे तो पद भ्रष्ट हो जाएंगे, होलीनेस नहीं बनेंगे। जो होली बनेंगे वह विजय माला में आएंगे, जो फेल होंगे वह चंद्रवंशी घराने में चले जाएंगे। यह तुम सबको परमपिता परमात्मा बैठ पाठ पढ़ाते हैं। वही ज्ञान का सागर है ना। वहाँ इनकॉर्पोरियल दुनिया में तो आत्माओं को बैठ ज्ञान नहीं सुनाएंगे, यहाँ आकर तुम्हें ज्ञान सुनाते हैं। कहते हैं तुम हमारे बच्चे हो, जैसे हम प्योर हैं वैसे तुम भी प्योर बनो, तो तुम सतयुग में सुखमय प्रेममय राज्य करेंगे, जिसको बैकुंठ कहते हैं। अब यह दुनिया बदल रही है, क्योंकि आयरन एज से गोल्डन एज बन रही है, फिर गोल्डन एज से सिल्वर एज में बदलेंगे, सिल्वर एज से कॉपर एज, फिर कॉपर एज से आयरन एज में बदलते जाएंगे। ऐसे दुनिया बदलती रहती है। तो अब यह दुनिया बदल रही है, कौन बदला रहा है? गॉड हिमसेल्फ, जिनके तुम बिलवड बच्चे बने हो। प्रजा भी बन रही है, लेकिन बच्चे बच्चे हैं, प्रजा प्रजा है। जो संन्यास करते वह वारिस बन जाते, उनको रॉयल घराने में अवश्य ले जाना है, लेकिन अगर ज्ञान इतना नहीं उठाया है तो पद नहीं पाएंगे। जो पढ़ेगा वह नवाब बनेगा, जो आते जाते हैं वह फिर प्रजा में आएंगे। फिर जितना होली बनेंगे उतना सुख मिलेगा। बिलौड तो वह भी बनते, लेकिन फुल बिलौड तब बनते जब बच्चा बनते हैं। समझा? सन्यासी भी बहुत प्रकार के होते हैं। एक होते हैं जो घर बार छोड़ जाते हैं, दूसरे फिर ऐसे भी होते हैं जो गृहस्थ व्यवहार में रहते, विकार में नहीं जाते हैं। वह फॉलोअर्स को बैठ शास्त्र आदि सुनाते हैं, आत्मा का ज्ञान देते हैं। उनके भी शिष्य होते हैं, लेकिन उनके शिष्य उनके बिलौड सन नहीं बन सकते, क्योंकि वह तो घर बार बच्चे वाला होता है, तो वह अपने पास तो बिठा नहीं सकते। न खुद संन्यास किया हुआ है, न औरों को संन्यास करा सकता है।
उनके शिष्य भी गृहस्थ में रहते हैं, उनके पास आते जाते रहते हैं। वह सिर्फ उनको ज्ञान देते रहते अथवा मंत्र दे देते हैं, बस। अब उनके वारिस तो बने नहीं तो उनकी वृद्धि कैसे होगी? बस ज्ञान देते देते शरीर छोड़ चले जाते। देखो, एक माला है 108 की, दूसरी फिर उससे बड़ी 16,108 की माला होती है। वह है चंद्रवंशी घराने के रॉयल प्रिंस प्रिंसेस की माला। तो यहाँ जो इतना ज्ञान नहीं उठा सकते, प्योरीफाई नहीं बनते, तो सजाएं खाकर चंद्रवंशी घराने की माला में आ जाएंगे। प्रिंस प्रिंसेस तो बहुत होते हैं। यह राज भी अभी तुम सुनते हो, जानते हो, वहाँ यह ज्ञान की बातें नहीं रहती। यह ज्ञान तो सिर्फ अब संगम पर मिलता है जब दैवी धर्म की स्थापना हो रही है। तो सुनाया, जो पूरा कर्मेंद्रियों को नहीं जीतेंगे वह चंद्रवंशी घराने की माला में चले जाएंगे। जो जीतेंगे वह सूर्यवंशी घराने में आएंगे। उन्हों में भी तो नंबरवार बनते हैं जरूर। शरीर भी अवस्था अनुसार मिलता है। देखो, सबसे मम्मा तीखी गई है तो उसको स्कॉलरशिप मिल गई है, मॉनिटर बन गई, उनको सारा ज्ञान का कलश दे दिया। उसको हम भी माता कहते, क्योंकि मैंने भी सारा तन मन धन उनके चरणों में स्वाहा कर दिया। लौकिक बच्चों को नहीं दिया, क्योंकि वह तो ब्लड कनेक्शन हो गया। तो यह इटर्नल बच्चे बनते हैं, सब संन्यास कर आते हैं तो उन पर लव जास्ती जाता है। इटर्नल लव सबसे तीखा होता है। संन्यासी तो अकेले घर बार छोड़ भाग जाते हैं, यहाँ तो सब ले आकर स्वाहा किया है। परमात्मा खुद प्रैक्टिकल में एक्ट कर दिखलाते हैं। तुमको कोई भी प्रश्न का जवाब यहाँ मिल सकता है। वह परमात्मा खुद भी आकर बता सकते हैं। वह तो जादूगर है, उसका यह जादूगरी का पार्ट अभी चल रहा है। तुम तो बहुत प्यारे बच्चे हो, तुमको बाप कभी खफा नाराज नहीं कर सकते। खफा करें तो बच्चे भी गुस्सा करना सीख जाएं। यहाँ तो सबका आंतरिक लव है। स्वर्ग में भी कितना प्रेम रहता है, वहाँ तो सतो प्रधान रहते हैं। यहाँ तो विजिटर्स आते हैं, उन्हों की भी बहुत सेवा होती है, क्योंकि उन्हों पर भी पीस और हैप्पीनेस की वर्षा होती है।
वह बिलवड प्रजा बनने वाले हैं। माँ बाप बच्चे सब उनकी सर्विस में लग जाते हैं। भले देवी देवता बन रहे हैं, लेकिन यहाँ वह पद का अहंकार नहीं रहता। सब ओबीडिएंट सर्वेंट बन सर्विस में हाजिर हो जाते हैं। गॉड भी ओबीडिएंट सर्वेंट बन अपने बिलवड सन्स और प्रजा की सर्विस करते हैं। उनकी बच्चों के ऊपर ही ब्लिस रहती है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे नूरे रत्न कल्प कल्प के बिछड़े हुए बच्चे जो फिर से आकर मिले हैं, ऐसे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का दिल व जान सिक व प्रेम से याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, जैसे बाप दादा बच्चों को कभी खफा नाराज नहीं करते, ऐसे तुम बच्चों को भी किसी को नाराज नहीं करना है। आपस में आंतरिक लव से रहना है, कभी गुस्सा नहीं करना है। पीस और ब्लिस का वरदान लेने के लिए क्षमा पर पूरा फिदा होना है। पढ़ाई से सुप्रीम पीस और हैप्पीनेस का गॉडली अधिकार लेना है। वरदान, संगठन में सहयोग की शक्ति द्वारा विजयी बनने वाले सर्व के शुभ चिंतक भव। संगठन में सहयोग की शक्ति द्वारा विजयी बनने वाले सर्व के शुभ चिंतक भव। यदि संगठन में हर एक एक दो के मददगार शुभ चिंतक बनकर रहे तो सहयोग की शक्ति का घेराव बहुत कमाल कर सकता है। आपस में एक दो के शुभ चिंतक सहयोगी बनकर रहो तो माया की हिम्मत नहीं जो इस घेराव के अंदर आ सके। लेकिन संगठन में सहयोग की शक्ति तब आएगी जब यह दृढ़ संकल्प करेंगे कि चाहे कितनी भी बातें सहन करनी पड़े, लेकिन सामना करके दिखाएंगे, विजयी बनकर दिखाएंगे। स्लोगन, कोई भी इच्छा अच्छा बनने नहीं देगी, इसलिए इच्छा मात्रम अविद्या बनो। कोई भी इच्छा अच्छा बनने नहीं देगी, इसलिए इच्छा मात्रम अविद्या बनो। अच्छा।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।